Asha ke moti चैनल में आपका स्वागत है। prerak kahani, Pooja ka Mahatva. एक दिन सुबह सुबह दरवाजे की घंटी बजी। जब नौजवान मकान मालिक ने दरवाजा खोला तो देखा एक आकर्षक कद काठी का व्यक्ति चेहरे पे प्यारी सी मुस्कान लिए खड़ा था। नौजवान ने कहा, जी कहिए। तो उसने कहा, अच्छा जी, आप तो रोज हमारी ही गुहार लगाते थे। इस पर नौजवान ने कहा, माफ कीजिए भाई साहब, मैंने पहचाना नहीं आपको। तो आगंतुक ने कहा, भाई साहब, मैं वह हूँ जिसने तुम्हें साहब बनाया है। अरे ईश्वर हूँ, ईश्वर। तुम हमेशा कहते थे ना कि नजर में बसे हो पर नजर नहीं आते, इसलिए लो आज मैं आ गया। अब आज पूरे दिन तुम्हारे साथ ही रहूंगा। इस पर नौजवान ने चिढ़ते हुए कहा, ये क्या मजाक है? अरे ये मजाक नहीं है, बल्कि सच है। मैं सिर्फ तुम्हें ही नजर आऊंगा, तुम्हारे सिवा कोई देख सुन नहीं पाएगा मुझे। नौजवान कुछ कहता इसके पहले पीछे से माँ आ गई। अकेला खड़ा खड़ा क्या कर रहा है यहाँ, चाय तैयार है, चल आजा अंदर। अब नौजवान को उनकी बातों पे थोड़ा बहुत यकीन होने लगा था और मन में थोड़ा सा डर भी था। नौजवान जाकर सोफे पर बैठा ही था तो बगल में वह आकर बैठ गया। चाय आते ही जैसे ही पहला घूंट पिया, नौजवान गुस्से से चिल्लाया, अरे माँ, ये हर रोज इतनी चीनी। इतना कहते ही ध्यान आया कि यदि ये सचमुच ईश्वर है तो इन्हें कतई पसंद नहीं आएगा कि कोई अपनी माँ पर गुस्सा करे। इसलिए उसने तुरंत अपने मन को शांत किया और समझा भी दिया कि भाई तुम नजर में हो आज, जरा ध्यान से। बस फिर नौजवान जहाँ जहाँ जाता, आगंतुक उसके पीछे पीछे पूरे घर में। थोड़ी देर बाद नहाने के लिए जैसे ही नौजवान बाथरूम की तरफ चला तो उन्होंने भी कदम बढ़ा दिए। नौजवान ने कहा, प्रभु यहाँ तो बख्श दो। खैर नहा कर तैयार होकर जब वो पूजा घर में गया तो पहली बार मन से प्रभु वंदन किया, क्योंकि आज इतनी ईमानदारी जो साबित करनी थी। फिर ऑफिस के लिए निकला और अपनी कार में बैठा तो देखा बगल में महाशय पहले से ही बैठे हुए हैं। सफर शुरू हुआ तभी एक फोन आया और नौजवान फोन उठाने ही वाला था कि ध्यान आया कि तुम नजर में हो, इसलिए कार को साइड में रोका और फोन पर बात की। और बात करते करते कहने ही वाला था कि इस काम के ऊपर के पैसे लगेंगे, पर ये तो गलत और पाप था, तो प्रभु के सामने कैसे कहता। इसलिए एकाएक ही मुंह से निकल गया, आप आ जाइए, आपका काम हो जाएगा आज। फिर उस दिन ऑफिस में ना स्टाफ पर गुस्सा किया, ना किसी कर्मचारी से बहस की। पच्चीस पचास गालियां जो रोज निकल जाती थी मुंह से, पर उस दिन सारी गालियां कोई बात नहीं, इट्स ओके में बदल गई। जिंदगी में वह पहला दिन था जब क्रोध, घमंड, किसी की बुराई, लालच, अपशब्द, बेईमानी, झूठ, ये सब नौजवान की दिनचर्या का हिस्सा नहीं बने। शाम को ऑफिस से निकला और कार में बैठा तो बगल में बैठे ईश्वर को बोल ही दिया, प्रभु सीट बेल्ट लगा लें, कुछ नियम तो आप भी निभाएं। उनके चेहरे पर संतोष भरी मुस्कान थी, पर घर पर रात्रि भोजन जब परोसा गया तब शायद पहली बार नौजवान के मुख से निकला, प्रभु पहले आप लीजिए। और उन्होंने भी मुस्कुराते हुए निवाला मुंह में रखा। भोजन के बाद माँ बोली, पहली बार खाने में कोई कमी नहीं निकाली आज तूने, क्या बात है, सूरज पश्चिम से निकला है क्या आज? नौजवान ने कहा, नहीं माँ, आज सूर्य उदय मन में हुआ है। रोज मैं महज खाना खाता था, आज प्रसाद ग्रहण किया है माँ, और प्रसाद में कोई कमी नहीं होती। थोड़ी देर टहलने के बाद अपने कमरे में गया और शांत मन और शांत दिमाग के साथ तकिए पर अपना सिर रखा तो ईश्वर ने प्यार से सिर पर हाथ फिराया और कहा, आज तुम्हें नींद के लिए किसी संगीत, किसी दवा और किसी किताब के सहारे की जरूरत नहीं है। वो गहरी नींद गालों पे थपकी से टूटी, कब तक सोएगा, जाग जा अब, माँ की आवाज थी। सपना था शायद, सपना ही था, पर नींद से जगा गया। अब समझ में आ गया उसका इशारा, तुम नजर में हो। और किसी भी पूजा का मतलब भी तो यही एहसास करना होता है कि हम प्रभु की नजर में हैं, इसलिए हमें धर्म अनुकूल आचरण करना चाहिए। जिस दिन ये समझ गए कि वो देख रहा है, उस दिन से तुम बदल जाओगे। राधे राधे।